Welcome back. तो अब हम कुछ Output Devices के बारे में देखेंगे। Output Devices आपकी वो डिवाइसेस होगी जो कि कंप्यूटर या फिर सीपीयू से जो डेटा निकलता है या फिर मेमोरी में जो सेव होता है डेटा वो यूज़र तक पहुंचाने का काम करती हैं, ठीक है। तो आपकी Output डिवाइस में आपकी monitor, printer, speaker, headphones etcetera आते हैं। फर्स्ट Output डिवाइस जो है वो आपका Monitor है। तो Monitor क्या है? Monitor इसको हम विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। तो इसका काम होता है कि जो कंप्यूटर रिजल्ट सिखाता है उनको डिस्प्ले करना, ठीक है। तो Monitor के दो टाइप्स होते हैं, मोनोक्रोम और कलर क्रोम या और कलर डिस्प्ले। मोनोक्रोम डिस्प्ले आपका वो डिस्प्ले होगा जो सिर्फ एक कलर में टेक्स्ट को डिस्प्ले करता है, मतलब जो ब्लैक एंड वाइट होता है, और कलर डिस्प्ले आपका जो कि कलर्ड होता है, यूजुअली वो 256 कलर्स को, अ, जो है, अ, आपके सामने डिस्प्ले कर सकता है, ठीक है। तो एक Monitor जो होता है उसमें डॉट्स की शक्ल में कुछ आप कह सकते हो कि अगर आप, अगर आपके पास एलईडी स्क्रीन होगी तो उसमें एलईडीज लगी होती हैं, छोटे-छोटे डॉट्स की तरह दिखता है। तो वही जो है, वही पिक्सल्स जो है आपकी किसी भी ग्राफिक को, आपकी किसी भी विजुअल को आपके सामने प्रेजेंट करते हैं। तो पिक्सल्स क्या है, छोटे-छोटे डॉट्स होते हैं जो कि कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि ऐसे तीन तीन कल, तीन तीन कलर की, आ, रेड, ग्रीन और ब्लू, तीन तीन एलईडीज लगी हुई हैं और ये एलईडीज जो है ये कोई भी पिक्चर आपके सामने ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे पी ड्रॉ किया हुआ है तो ये जो यहाँ पे ये वाली एलईडी है, ये वाली एलईडी है, ये जो है ये ऑफ हो गई है, बाकी जो है ऑन हो गई है, तो ये जो है ब्लैक कलर का पी जो है प्रिंट हो गया है, ठीक है। तो इनको हम पिक्सल्स कहते हैं। तो अब अगर हम पिक्चर की क्लैरिटी या फिर इमेज की क्लैरिटी को देखेंगे तो ये तीन चीज़ों पे डिपेंड करती है, तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। First is resolution of screen. Resolution of screen का मतलब है कि आपके स्क्रीन के ऊपर कितने पिक्सल्स हैं, ठीक है। यूजुअली आपने देखा होगा कि रेजोल्यूशन होता है लाइक 1280 इंटू 1024। इसका मतलब है कि यहाँ से अगर आप गिनना स्टार्ट करोगे यहाँ तक तो 1280 पिक्सल्स हैं, अगर आप यहाँ से नीचे गिनना शुरू करोगे तो 1024 पिक्सल्स हैं। तो जितने ज़्यादा पिक्सल्स होंगे, जितना ज़्यादा रेजोल्यूशन होगा, पिक्चर आपकी उतनी ही क्लियर आएगी। डॉट पिच, डॉट पिच का मतलब है डायगोनल डिस्टेंस कितनी है पिक्सल्स के बीच, मतलब कि अगर यहाँ पे एक पिक्सल है, यहाँ पे एक पिक्सल है, क्रॉस में ऐसे डायगोनल में कितनी डिस्टेंस है उसको हम डॉट पिच कहते हैं। जितनी डॉट पिच कम होगी, मतलब जितनी नज़दीक ये पिक्सल्स होंगी, उतनी आपका रेजोल्यूशन जो है वो बेटर होगा। रिफ्रेश रेट, रिफ्रेश रेट का मतलब है कि एक सेकंड में how many times आपका जो, अ, स्क्रीन है वो एक नई इमेज को ड्रॉ कर सकता है। तो रिफ्रेश रेट जितना ज़्यादा होगा उतना ही आपका जो स्क्रीन है या फिर आपकी जो इमेज है वो उतनी ही बेटर दिखेगी। तो इसको हम मेजर करते हैं हर्ट्स में, ठीक है। अगर हम कुछ पॉपुलर मॉनिटर्स को देखेंगे, इसमें पहला है जिसको हम कहते हैं कैथोड रे ट्यूब, बड़ा ही मशहूर है और बहुत टाइम तक ये यूज़ होता था, लेकिन अब ये इतना यूज़ नहीं होता है। इसमें क्या होता था कि सीआरटी में एक वैक्यूम ट्यूब होती है, पीछे एक इलेक्ट्रॉन गन होती है। I show you this. CRT ऐसी दिखती है। सीआरटी में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गन होती है जो कि इलेक्ट्रॉन्स फायर करती है स्क्रीन के ऊपर। स्क्रीन के ऊपर क्या होता है कि फॉस्फोरस एलिमेंट्स होती हैं, यहाँ पे फॉस्फोरस की शीट होती है, दरअसल एक लेयर होती है, तो वो फोटो सेंसिटिव होती है, मतलब पीछे से जब इलेक्ट्रॉन्स इसके ऊपर आते हैं तो अलग अलग कलर्स जो हैं वो इसके ऊपर चढ़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये सीआरटी काम करता है। तो इसमें पीछे एक इलेक्ट्रॉन गन होती है जो इलेक्ट्रॉन बीम छोड़ती है, वो आगे स्क्रीन पे पड़ती है, स्क्रीन पे जो होती है फॉस्फोरस की एक लेयर होती है, ठीक है। तो ये इसका वर्किंग प्रिंसिपल हो गया। नेक्स्ट इज आपका एलसीडी। एलसीडी का ऐसा दिखता है। तो एलसीडी क्या होता है कि दो शीट्स के बीच में या फिर दो प्लेट्स के बीच में एक लिक्विड होता है, ठीक है। तो वो जो लिक्विड होता है एक स्पेशल लिक्विड होता है, इसलिए इसको हम कहते हैं लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले या फिर एलसीडी, क्योंकि इसमें लिक्विड यूज होता है, एक स्पेशल लिक्विड यूज होता है। ये फ्लैट होते हैं और थिन भी होते हैं और यूजुअली जो है ये लाइट वेट होते हैं as compare to CRT. Next is LED displays. LED आपने सुना होगा, एलईडी का मतलब लाइट इमिटिंग डायोड्स होते हैं। इसमें छोटी छोटी एलईडीज लगी होती हैं, तो वही जो है वो लाइट इमिट करती हैं जब उनके थ्रू करंट पास होती है, ठीक है। तो इनमें यूजुअली तीन टाइप की एलईडीज होती है, आरजीबी, रेड, ग्रीन और ब्लू। तो ये तीन जो है ये मिल के कोई भी कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं। नेक्स्ट थ्री डी Monitor. ये ऐसे मॉनिटर्स हो गए जो थ्री डी में आपको थ्री डायमेंशनल व्यू दिखा सकते हैं। ये जो है ज़्यादातर सिनेमाज में आपने आजकल देखा होगा, इसके लिए स्पेशल एक चश्मा लगाना पड़ता है। तो इसमें आपको लगता है कि एक डेप्थ का सेंस भी आपको मिलता है, आपको लगता है कि जैसे आप वहीं पे हो, आप जिसको हम कहते हैं वर्चुअल रियलिटी, आपको लगता है कि सच में ये रियल में आपके सामने हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट is printer. Printer भी एक Output Device है। तो printer का काम क्या होता है, ये स्कैनर का ऑपोजिट है। स्कैनर का काम होता है कि डॉक्यूमेंट को डिजिटाइज करना। printer का काम होता है डिजिटल फॉर्म में कोई डॉक्यूमेंट होगा उसको आपको पेपर के ऊपर प्रिंट कराना है, ठीक है। तो ये एक Output Device है। तो इसमें भी आप ब्लैक एंड व्हाइट और कलर कलर में प्रिंट करा सकते हो। तो अगर आपको स्पीड मेजर करनी होगी printer की तो आप वो कैरेक्टर पर, characters per second, lines per minute या फिर पेजेस पर मिनट में मेजर कर सकते हो। इस पे क्वेश्चन आया था पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के 2020 पेपर में, उसमें यही तीन ऑप्शंस दिए हुए थे और एक भी ऑप्शन दिया हुआ था और क्वेश्चन था कि इनमें से कौन सा printer की स्पीड मेजर करने के लिए यूज नहीं होता है, ठीक है। तो ये तीन आपको याद रखने हैं कि जब कैरेक्टर्स मेजर करते हैं, कैरेक्टर मतलब लेटर्स या फिर नंबर्स, तो वो देखता है कि कितने कैरेक्टर्स एक सेकंड में प्रिंट किया। जब लाइंस देखता है तो लाइंस मिनट्स में मेजर होती है और पेजेस भी जो है वो मिनट्स में मेजर होते हैं, ठीक है। और जो रेजोल्यूशन जब हम किसी printer का देखते हैं, मतलब कि printer की क्वालिटी कितनी है उसको मेजर करने के लिए उस जो मेजर यूज होता है उसको हम बोलते हैं डॉट्स पर इंच, ठीक है। अब अगर हम टाइप्स ऑफ प्रिंटर्स देखें तो फर्स्ट टाइप जो है उसको हम इंपैक्ट प्रिंटर्स कहते हैं, नेक्स्ट जो है उसको हम कहते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर्स।
इंपैक्ट प्रिंटर्स ऐसे प्रिंटर्स होते हैं जिसमें जब प्रिंटिंग होती है तो पेपर को जो है कोई एक चीज अंदर होती है जो स्ट्राइक करती है, मतलब पेपर के साथ टच अंदर होता है, ठीक है। एक रिबन होता है, रिबन का मतलब होता है ये जिसके ऊपर कलर लगा होता है, तो ये कलर जो रिबन होता है वो रिबन और पेपर एक दूसरे को टच करते हैं, जो जो चीज़ प्रिंट करनी होती है होती थी उस हिसाब से जो है रिबन जो है printer को सॉरी पेपर को टच करता रहता है। तो इम्पैक्ट क्यों कहते हैं? इम्पैक्ट मतलब है कि जो पेपर है उसको अंदर जो रिबन है वो टच करता है, ठीक है। जैसे आपने टाइपराइटर में देखा होगा कि फॉर एग्जांपल मुझे अगर कोई चीज़ प्रिंट करनी है, मतलब कोई लेटर लिखना है, तो मैं अगर पी दबाऊंगा, पी के लिए वहाँ पे एक हैमर होता है तो वो ऐसे उठ के स्ट्राइक करता है पेपर को। तो ये इम्पैक्ट प्रिंटर्स हो गए, इनमें पिन्स होती हैं या फिर हैमर्स होते हैं, ठीक है। इम्पैक्ट printer के चार टाइप्स हैं। डॉट मैट्रिक्स, डॉट मैट्रिक्स का और अब देखोगे तो ऐसे मैट्रिक्स की शक्ल में, मतलब रोज और कॉलम्स की शक्ल में पिन्स होती हैं, ठीक है। तो और पिन्स एक साइड से पिन्स होती हैं, बीच में पेपर होता है, इस साइड से दूसरी साइड जो जो होता है आपका रिबन होता है। तो अगर मुझे ए लिखना है तो ये वाली पिन जो है ये पेपर को हिट करेगी और पीछे से जो पेपर के पीछे जो रिबन है, रिबन का कलर जो है वो यहाँ पे लग जाएगा। ऐसे ही जहाँ जहाँ से लिखना होगा, जो जो लेटर लिखना होगा, कैरेक्टर लिखना होगा, वैसे वैसे वो वो वाली पिन जो है वो पेपर को हिट करेगी और उसके ऊपर जो है वो कैरेक्टर चढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं डॉट मैट्रिक्स, क्योंकि डॉट्स की शक्ल में, और मैट्रिक्स का मतलब है ऐसे रोज और कॉलम्स की शक्ल में जो है अंदर पिन्स होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका डेजी व्हील। डेजी व्हील क्यों कहते हैं? क्योंकि एक व्हील होता है जिसमें टाइपराइटर की तरह ऐसे लेटर्स लिखे होते हैं। ये रोमन के लिए जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे वन टू थ्री फोर यहाँ से लिखा हुआ है। ऐसे ही फॉर एग्जांपल अगर ए को प्रिंट करना है तो ए पे मैं क्लिक करूंगा तो, या फिर अगर डॉक्यूमेंट में कहीं पे ए होगा तो ये यहाँ से ये वाली जो पिन है या ये वाली जो हैमर है ये उठ के स्ट्राइक करेगी पेपर को, पेपर पे लगेगी और वहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपके लाइन प्रिंटर्स हुए। लाइन प्रिंटर्स जो हैं ये एक साथ पूरी लाइन को प्रिंट करते हैं, अनलाइक जो इससे पहले हमने डेजी व्हील पढ़ा उसमें जो है एक एक कैरेक्टर प्रिंट होता है। ड्रम printer, इसमें एक ड्रम होता है ऐसे एक सिलेंडर जिसमें सारे कैरेक्टर्स लिखे होते हैं, जैसे आप देख सकते हो ए बी सी डी ऐसे लिखी हुई है, ए बी सी डी ऐसे लिखी हुई है। अब अगर यहाँ पे मुझे फॉर एग्जांपल ई लिखना है, ठीक है, तो यहाँ पे एक हैमर होता है, पहले ये रोल होगा ये सिलेंडर और ई यहाँ पे आ जाएगा और पीछे से हैमर जो है इसको स्ट्राइक करेगा और हैमर सॉरी इस रिबन जो यहाँ पे बीच में है ये उस वहाँ वो जो है उसका प्रिंट यहाँ पे चढ़ जाएगा, तो पेपर पे वो ई जो है वो चढ़ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपके नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स, ये ऐसे प्रिंटर्स है जिनमें जो पेपर है उसको टच कोई चीज़ करती नहीं है अंदर से, ठीक है। तो इसमें आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक केमिकल्स या फिर इंकजेट टेक्नोलॉजी यूज होती है। इंकजेट प्रिंटर्स जो होते हैं ये आप कह सकते हो कि इसमें जेट्स यूज होते हैं जो इंक को स्प्रे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे आर करना है तो यहाँ पे मैं स्प्रे करूंगा ऐसे, ठीक है, तो इंक जेट इसलिए इसको कहते हैं। थर्मल printer, ये ऐसे प्रिंटर्स होते हैं इसमें एक स्पेशल पेपर यूज होता है जिसको जब हीट किया जाता है तो वो जो है उसके ऊपर प्रिंट हो जाता है, ठीक है। तो इसमें स्पेशली केमिकली ट्रीटेड पेपर जो है वो यूज़ होता है। ये ज़्यादातर FAX में यूज़ होता था, तो ये क्वेश्चन आ सकता है FAX में कौन सा printer यूज़ होता है, तो वो थर्मल printer है, ठीक है। नेक्स्ट आपके लेजर प्रिंटर्स है, ये हाई क्वालिटी इमेज या फिर टेक्स्ट को प्रिंट करने के लिए यूज़ होता है। तो इसमें लेजर यूज़ होती है, तो लेजर बीम जब एक सरफेस के ऊपर पड़ती है जो फोटो सेंसिटिव होती है, मतलब जो लाइट सेंसिटिव होती है, उसके ऊपर जब वो लेजर पड़ती है तो वो प्रिंटिंग स्टार्ट कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक printer, ये आप कह सकते हो बड़े बड़े फॉर्मेट्स, अगर आपको ब, ब, आ, एक प्रिंटिंग शॉप में या फिर किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे बड़ी बड़ी सरफेस के ऊपर प्रिंट करना होगा तो उसके लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक printer यूज़ होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका plotter हो गया। plotter आप कह सकते हो ये भी एक printer ही है, लेकिन इसमें क्या होता है कि एक तो इसका वर्किंग प्रिंसिपल डिफरेंट होता है और यूजुअली ये यूज़ होता है अगर आपको ऐसी चीज़ें प्रिंट करनी है जो कि पेपर, एक पेपर की साइज़ की नहीं है बल्कि बड़े बड़ी शीट्स के ऊपर प्रिंट करना होगा तो उसके लिए plotter यूज़ होता है। यूजुअली अगर आपकी ऑटो कैड या फिर जो अगर आ, ऐसे ब्लू प्रिंट्स हो गए किसी मैकेनिकल ऑब्जेक्ट के तो वो बहुत बड़े होते हैं, तो उनको प्रिंट करने के लिए, बड़ी बड़ी ड्राइंग्स को प्रिंट करने के लिए ये plotter जो है यूज़ होता है। इसमें भी दो टाइप्स हैं, ड्रम plotter और फ्लैट बेड। फ्लैट बेड बिल्कुल वैसे ही होता है, ऐसे शीट नीचे रखेंगे और वो ऑटोमेटिकली जो ऊपर उसके ऊपर प्रिंट हो जाएगा। लेकिन जो ड्रम plotter होता है उसमें ऐसे रोल होता है, सिलेंडर होता है और वो सिलेंडर रोल होता है और पेपर जो है वो एक साइड से आप डालते हो या फिर जो जिसके ऊपर आपको प्रिंट करना होगा एक साइड से डालोगे और दूसरी साइड से वो निकलेगा, वो आपका ड्रम plotter हो गया। नेक्स्ट आपके speaker, speaker जो है वो आपको वॉइस, अगर आपको स्पीच आउटपुट देनी होगी तो वो स्पीकर्स के थ्रू आप तक पहुंचेगी, ठीक है। तो इसको इलेक्ट्रिकल फॉर्म में डेटा पहुंचता है और उसको कन्वर्ट कर देता है स्पीच में। इसके लिए sound cards की ज़रूरत पड़ती है, जैसे माइक में मैंने बताया था वैसे ही यहाँ पे भी sound cards की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कंप्यूटर में जो डेटा स्टोर होता है वो बाइनरी में होता है और उसको कन्वर्ट करना, बाइनरी से उसको वॉइस में कन्वर्ट करने का काम जो है वो sound cards करता है, ठीक है। headphones, headphones आजकल आपने देखा होगा ये भी एक speaker की तरह ही, इसमें छोटे छोटे speaker लगे होते हैं, ये आपके कान के नज़दीक होते हैं, तो छोटे speaker होते हैं लेकिन आपको इसको कान के पास रखना पड़ता है तभी आप वो सुन सकते हो। तो ये आप आजकल देख सकते हो ऑडियो एम्पलीफायर्स में, रेडियोज़ में, सीडी प्लेयर्स में ये आता है, ठीक है। इस उनके साथ आप इसको यूज़ कर सकते हो। इनको स्टीरियो फोन्स भी कहते हैं और हेडसेट भी कहते हैं या फिर कैन भी कहते हैं। projector, projector आपने देखा होगा <clears throat> अगर आपको कोई विजुअल है, आपकी इमेज कोई है या फिर कोई वीडियो है या फिर कंप्यूटर स्क्रीन को आप चाहते हो कि एक बड़े से स्क्रीन के ऊपर या फिर एक दीवार के ऊपर प्रोजेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए projector होता है। ये भी एक Output Devices है, ये ज़्यादातर क्लास रूम्स में या फिर कॉन्फ्रेंस हॉल्स में यूज़ होता है। इसके दो टाइप्स हैं, एलसीडी projector और डीएलपी projector. डीएलपी मतलब डिजिटल लाइट प्रोसेसिंग projector. अब कुछ ऐसी डिवाइसेस हैं जो दोनों इनपुट डिवाइसेस भी हैं और Output Devices भी हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल आपका फर्स्ट है मॉडेम। मॉडेम मतलब मॉडुलेटर डीमॉडुलेटर। ये जब आप इंटरनेट के साथ कनेक्टेड होते हो, आजकल आपके पास ब्रॉडबैंड होता है, तो ब्रॉडबैंड में ऑप्टिकल फाइबर केबल होती है। तो ऑप्टिकल फाइबर केबल में जो डेटा आता है वो लाइट की फॉर्म में आता है। तो लेकिन आपका कंप्यूटर जो है वो तो समझ नहीं सकता है किसको, लाइट को, data in the form of light. तो उसको कन्वर्ट करने का काम जो है मॉडेम करता है। तो यहाँ से जो डेटा जाएगा, अब ये बोथ Input-Output क्यों है, क्योंकि यहाँ से जो डेटा जाएगा उसको भी कन्वर्ट करेगा, मतलब यहाँ से बाइनरी से उसको, या फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल यहाँ से जाएगी या फिर इलेक्ट्रो मैग्नेटिक सिग्नल जाएगी, उसको कन्वर्ट करेगा लाइट में, वहाँ से जो आएगी लाइट की फॉर्म में उसको कन्वर्ट करेगा। तो यहाँ से Input-Output दोनों में ये आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है Network cards. Network cards मतलब आपके इंटरनेट के साथ कनेक्ट करने के लिए आपके कंप्यूटर में एक हार्डवेयर होता है जिसे हम Network कार्ड कहते हैं। Input-Output दोनों में क्यों आएगा, क्योंकि कंप्यूटर के से भी कुछ डेटा जाएगा बाहर और बाहर से भी कुछ डेटा अंदर आएगा, ठीक है। क्योंकि इंटरनेट का आपको पता है कि यहाँ से भी डेटा जा सकता है, वहाँ से भी आ सकता है। Touch Screen आप मैंने ऑलरेडी बताया ये बहुत Input-Output है, क्योंकि आप इससे कमांड भी देख सकते हो और वहाँ से आउटपुट भी इस पर देख सकते हो। हेडसेट, आजकल के Headsets में आपने देखा होगा speaker भी आते हैं और माइक्रोफोन भी आते हैं, तो इसलिए जो है ये दोनों में आ गया। ये एक हेडसेट भी है, सॉरी ये एक speaker भी है और माइक्रोफोन भी है, that's why ये Input-Output दोनों में आ गया। FAX, FAX आपका Facsimile जिसे कहते हैं, ये एक स्कैनर भी होता है, printer भी होता है। अगर यहाँ से, यहाँ से आपको कोई डॉक्यूमेंट भेजना है, आप उस डॉक्यूमेंट को स्कैन करोगे, ठीक है, वहाँ वहाँ से वहाँ पहुँच जाएगा। वहाँ से किसी ने डॉक्यूमेंट भेजा तो उसको आप प्रिंट कर सकते हो, that's why इसको हम कहते हैं ये बोथ Input-Output डिवाइस में आएगा। Audio card, sound cards, ये ऑलरेडी मैंने बताया। ये साउंड कार्ड जो है ये माउस, ये किसके साथ काम करता है, माइक के साथ भी काम करता है और speaker के साथ भी काम कर सकता है, ठीक है। तो that's why ये दोनों में आएगा। अब कुछ I/O)Ports, I/O)Ports का मतलब है कि Input-Output Devices जो होते हैं, जिन्हें आप पेरिफेरल डिवाइसेस भी कहते हैं, उनको कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करने के लिए कुछ पोर्ट्स होते हैं, ठीक है, जिन, जिनके थ्रू आप Input-Output डिवाइस को कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें जो है आ, आप इनको कनेक्ट कर सकते हो सीरियल पोर्ट के थ्रू, पैरेलल पोर्ट के थ्रू या यूएसबी पोर्ट के थ्रू। तो सीरियल पोर्ट क्या होता है, सीरियल पोर्ट ऐसा होता है कि एक ही लाइन होती है, एक ही वायर होती है। अगर आपको फॉर एग्जांपल कुछ डेटा सेंड करना है तो पहले थोड़ा सा जाएगा, फिर उसके पीछे पीछे थोड़ा जाएगा। तो ऐसे आठ बिट्स अगर आपको सेंड करनी है तो पहले एक बिट जाएगी, फिर दूसरी बिट जाएगी, तो उसको हम कहते हैं सीरियल पोर्ट। नेक्स्ट आपका पैरेलल पोर्ट है। पैरेलल पोर्ट पे आठ या सोलह वायर्स होती हैं, तो आप पैरेलली डेटा को सेंड कर सकते हो। मतलब आठ बिट्स भेजनी है तो एक वायर से ए, एक बिट जाएगी, दूसरी वायर से दूसरी बिट जाएगी, उसको हम कहते हैं पैरेलल पोर्ट्स। तो I guess आपको समझ आ गया होगा, पैरेलल ऐसा दिखता है और सीरियल ऐसा दिखता है, ठीक है। इसके अलावा यूएसबी आपकी है जिसे हम यूनिवर्सल सीरियल बस कहते हैं। यूनिवर्सल सीरियल बस, सीरियल ये भी एक सीरियल पोर्ट ही होता है, इसमें भी सीरियली डेटा ट्रांसफर होता है, लेकिन यूनिवर्सल इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें प्लग एंड प्ले फीचर होता है कि आपको बस कनेक्ट करना पड़ता है, ज़्यादा आपको कॉन्फ़िगरेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। यूएसबी आपने देखा होगा ऐसा दिखता है पोर्ट, ठीक है। फायर वायर ये आजकल ज़्यादातर यूज़ होता है। फायर वायर जो है इसकी स्पीड ज़्यादा होती है, usually four hundred M B, M B P S की होती है। लाइक ये ज़्यादातर आप हार्ड डिस्क को कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करने के लिए यही फायरवायर यूज़ होती है। तो इसमें फायरवायर 400 या फायरवायर 800 आती है, ये 800 का मतलब 800 एमबीपीएस स्पीड है। तो ये पोर्ट ऐसा दिखता है। तो ये सारे जो हैं ये Input-Output Devices को कनेक्ट करने के लिए यूज़ होते हैं, ठीक है। तो that's it for this lecture. तो see you in next lecture, उसमें हम एमसीक्यूज करने वाले हैं। तो टिल then bye bye.